हाय, मैं हूं स्वानंद और आज की सीरीज में हम लोग बात करने वाले हैं test plan के बारे में। test plan क्या होता है? कंपनी में testing की एक्टिविटी होती है डिफरेंट और उसकी प्लानिंग होती है। कोई भी चीज जब हम लोग करते हैं उसकी प्रॉपर प्लानिंग की जाती है। उसी तरह से testing एक बड़ी एक्टिविटी है जो प्रोजेक्ट चालू होने से के साथ स्टार्ट होती है और प्रोजेक्ट खत्म होने के बाद भी कुछ पार्ट testing की एक्टिविटी का चलते रहता है। तो ये सबका अगर प्लान नहीं हुआ तो रैंडमली अगर किए तो प्रॉब्लम हो सकते हैं, इसलिए एक प्लान बनाया जाता है testing का और उसे कहते हैं test plan. और उसके बारे में आज हम लोग सीखने वाले हैं कि test plan क्या होता है, उसमें क्या-क्या चीजें इंक्लूड होती है, वो test plan कौन बनाता है, उसे कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो आइए मैं आपको स्लाइड के ऊपर लेके जाता हूं। तो पहला आपके मन में क्वेश्चन आता है what is test plan. मैं ये लिखे हुआ पढ़ता हूं और फिर आपको एक्सप्लेन करता हूं। Test plan, test plan is detailed document, एक डॉक्यूमेंट है that outlines the objective, objective, strategy, timeline, goals, estimation, deadlines and resources needed for the successful completion of a project. Project complete होने के लिए जो जो चीजें लगती है, जो कुछ लगता है वो test plan में लिखा रहता है। एक डॉक्यूमेंट है जिसमें लिखा रहता है कि हम लोग क्या टेस्ट करने वाले हैं, कौन लोग टेस्ट करने वाले हैं, कैसे टेस्ट करने वाले हैं, क्या टेस्ट करने वाले हैं, क्या चीज नहीं टेस्ट करने वाले हैं, अगर प्रॉब्लम आता है तो वो प्रॉब्लम को हम लोग किस तरह से सॉल्व करेंगे, ये सब की इंफॉर्मेशन test plan में रहती है। और test plan ये बाइबल है टेस्टर के लिए। टेस्टर पहले test plan पढ़ता है, क्लाइंट को भी test plan दिया जाता है। टेस्ट, test plan पढ़ के टेस्टर को मालूम होता है कि testing कैसी होती है, testing क्या-क्या करनी है, कौन-कौन सी टाइप ऑफ testing करनी है, उसका टाइमिंग, डेट, शेड्यूल, सब कुछ test plan में रहता है, राइट। तो दूसरा पॉइंट है, it's provides a framework that is designed by QA manager. Company में क्यूए मैनेजर्स होते हैं, वो test plan बनाते हैं और test plan के वजह से हम लोग सॉफ्टवेयर प्रॉपर फंक्शनिंग करता है क्या नहीं, सॉफ्टवेयर की क्वालिटी पे test plan कंट्रोल करता है। तो test plan जो ये डॉक्यूमेंट है जो टेस्ट मैनेजर बनाता है, कुछ कंपनियों में टेस्ट लीड भी बनाता है। जो बंदे को testing का एक्सपीरियंस है वो बंदा test plan बनाता है और इधर वो मैनेजर हो सकता है या लीड हो सकता है, राइट। तो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे आता हूं मैं।
Who create the test plan? मैंने अभी बताया, टेस्ट लीड और test manager create the test plan. Rao, test plan में क्या-क्या इंफॉर्मेशन होती है? तो test plan में सब इंफॉर्मेशन होती है। स्टार्टिंग से मैं हम लोग बात करते हैं। test plan में सबसे पहले रहता है, test plan में सबसे पहले रहते हैं test objective. Test objective, testing करने से पहले हमें मालूम होना चाहिए कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है testing का। कोई बोलता है कि ज्यादा बग निकालने हैं, ये ऑब्जेक्टिव है। कोई बोलता है कि पर्टिकुलर टाइम पे testing की डिलीवरी होनी चाहिए, ये ऑब्जेक्टिव है। कुछ लोग अलग-अलग ऑब्जेक्टिव रहते हैं testing के। तो हमारा testing का ऑब्जेक्टिव क्या है वो क्लियरली test plan में मेंशन किया रहता है। तो सबसे पहला है test plan में लिखा रहता है testing ऑब्जेक्टिव, बाद में रहता है टेस्ट स्ट्रेटजी। दूसरा पॉइंट आता है टेस्ट स्ट्रेटजी। स्ट्रेटजी क्या होता है, हम लोग किस अप्रोच से सॉफ्टवेयर को टेस्ट करेंगे, यानी हम लोग किस वे से सॉफ्टवेयर को टेस्ट करेंगे। तो मैं यहां लिखता हूं, the approach to the testing include the flow of application for future references. तो हम लोग किस, किस तरह से स्ट्रेटजी रहेगी हमारी, हम लोग इस तरह से टेस्ट करेंगे और स्ट्रेटजी चेंज नहीं होती है। और testing की स्ट्रेटजी एक बार लिखने के बाद वो चेंज नहीं की जाती। स्ट्रेटजी में सब कुछ लिखा रहता है कि डॉक्यूमेंट्स कौन से बनाने के हैं, क्लाइंट को क्या देने का है testing के बाद, कौन से कौन से डॉक्यूमेंट डिलीवरी करने की है। तो testing स्ट्रेटजी में स्कोप भी रहता है, सब कुछ, सब कुछ लिखा रहता है। तो दूसरा ऑब्जेक्ट testing की स्ट्रेटजी पूरी test plan में लिखी रहती है। तीसरा पॉइंट है टेस्ट इन्वायरमेंट। टेस्ट इन्वायरमेंट क्या होता है, हमें testing करनी है तो हमें सॉफ्टवेयर के साथ हार्डवेयर भी लगेगा और कुछ सॉफ्टवेयर भी लगेंगे। सपोज हम लोग ऑटोमेशन testing कर रहे हैं तो हमें अलग-अलग ऑटोमेशन के टूल लगेंगे। सपोज हम लोग मैन्युअली टेस्ट कर रहे हैं तो हमें कंप्यूटर पे एक्सेल शीट, अगर Excel sheet through bug reporting कर रहे हैं तो एक्सेल शीट लगेगा। तो अलग-अलग सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर जो हमें testing करने के लिए लगने वाले हैं उसे कहते हैं इन्वायरमेंट। और testing की इन्वायरमेंट में क्या-क्या चीजें चाहिए ये सब कुछ test plan में लिखा रहता है। तो नाउ बाद में रहते हैं टेस्ट आइटम्स।
टेस्ट आइटम्स, कौन कौन सी फंक्शनैलिटी टेस्ट करनी है और क्या नहीं टेस्ट करना है, ये भी test plan में लिखा रहता है। सपोज हम लोग एक सॉफ्टवेयर टेस्ट कर रहे हैं, उसमें का एक मॉड्यूल ही हमें टेस्ट करना है, तो हम लोग क्या टेस्ट करेंगे और क्या नहीं करेंगे इसके बारे में डिटेल test plan में लिखा रहता है। हम लोग कौन सा वे, कौन से वे से testing करेंगे ये भी लिखा रहता है कि हम लोग ऑटोमेशन से कौन सा पार्ट टेस्ट करेंगे, हम लोग मैनुअल वे से कौन सा पार्ट टेस्ट करेंगे, कौन सा पार्ट टेस्ट ही नहीं करेंगे, ये सब कुछ test plan में लिखा रहता है। बाद में है टेस्ट कवरेज। तो टेस्ट कवरेज यानी क्या-क्या टेस्ट करेंगे हम लोग, हमारा testing का कवरेज कहां तक है, पूरा सॉफ्टवेयर में का कहां कहां हम लोग टेस्ट करने वाले हैं, ये टेस्ट कवरेज भी test plan में लिखा होता है। बाद में आते हैं टेस्ट मेथड्स। testing की मेथड्स होती है, हम लोग कौन कौन सी testing करेंगे, unit testing, integration testing, system testing, UAT, ये सब कुछ methodology, automation testing, manual testing, ये testing की मेथड्स पूरी test plan में लिखी रहती है। बाद में रहता है टेस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटीज। testing टीम में अलग-अलग लोग काम करते हैं, कुछ रहते हैं टेस्टर, कुछ रहते हैं senior tester, test leads, test manager, senior test manager, delivery heads, ये सब लोग testing डिपार्टमेंट में काम करते हैं। हर एक की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हर एक का क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, हर एक का स्कोप कहां तक है testing में, हर एक की कितनी पावर से, यानी हर एक को क्या स्कोप है testing में, ये सब कुछ हर एक की रिस्पॉन्सिबिलिटी test plan में लिखी रहती है। बाद में आता है रिस्क मैनेजमेंट। रिस्क मैनेजमेंट में हम लोग लिखते हैं कि अलग-अलग रिस्क आती है तो वो मैनेज कैसे करना। सपोज मेरी testing चालू है और बीच में ही तीन टेस्टर जॉब छोड़ के चले गए, तो ये मेरे प्रोजेक्ट के लिए रिस्क हुई। अगर ऐसा हुआ तो इन बिटवीन testing क्या करना चाहिए, तो ये, ये सब कुछ test plan में लिखा रहता है कि नंबर ऑफ कंटीजेंसी हम लोग सोचते हैं कि ये अगर प्रॉब्लम testing करते वक्त आ रहा है तो उसके लिए हम लोग क्या सोल्यूशन लिखेंगे, ये test plan में लिखा रहता है, राइट। और आता है कम्युनिकेशन प्लान। तो हम लोग क्लाइंट के साथ कैसा कम्युनिकेशन करेंगे, क्लाइंट को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट बना के देंगे, हम लोग डेवलपर के साथ कैसा कम्युनिकेशन करेंगे, डेवलपर को हम कौन-कौन से डॉक्यूमेंट डिलीवर करेंगे, ये सब कुछ कम्युनिकेशन रिलेटेड चीजें test plan में रहती है। Now test plan also includes detail about time table.
Time table, test plan में टाइम टेबल भी रहता है कि कौन सी testing कब करनी है। यानी आज मुझे यूनिट testing करनी है उसका टाइम कब है, इंटीग्रेशन testing करनी है उसका टाइम कब है, सिस्टम testing, यूएटी, हर एक testing के टाइमिंग लिखे रहते हैं और वो टाइमिंग फॉलो की जाती है थ्रू आउट प्रोजेक्ट में। एक बार test plan अप्रूव होने के बाद वो फॉलो किया जाता है। तो टाइमिंग testing की पूरी test plan में लिखी रहती है। दूसरा आता है रिसोर्सेस, कितने रिसोर्सेस testing को लगेंगे। सपोज मुझे चार मैनुअल टेस्टर लगने वाले हैं, दो ऑटोमेशन टेस्टर लगने वाले हैं। मैनुअल testing वालों को कितना साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ऑटोमेशन testing वालों को कौन सा एक्सपीरियंस चाहिए, कितने साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ऑल अबाउट द रिसोर्सेस के बारे में test plan में लिखा रहता है। और बाद में आते हैं रोल्स, हर एक टेस्ट रिसोर्स का रोल लिखा रहता है कि उस वो क्या काम करने वाला है testing में। तो इन शॉर्ट test plan में सब कुछ testing के बारे में लिखा रहता है कि क्या टेस्ट करना है, कौन टेस्ट करेगा, कैसे टेस्ट करेगा, कब टेस्ट करेगा, क्या टेस्ट करेगा, क्या नहीं टेस्ट करेगा, ये सब कुछ test plan में लिखा रहता है। कंटीजेंसी आने के बाद क्या हम लोग किस तरह से हैंडल करेंगे, ये सब कुछ test plan में लिखा रहता है। तो दोस्तों मैंने आज इन शॉर्ट थोड़े टाइम में आपको test plan के बारे में बताया। इसी तरह से अलग-अलग वीडियो हम लोग लेके आएंगे, तो आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you.